हाँ डो फीक्स सेमसंग एस डूस ट्री इस विक्रिंग प्रॉब्लम नमस्कार डोस्तो स्वागर आप सभी का तिकिराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तो आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है इस्क्रीन फ्लिकरिंग प्रॉब्लम सॉल्फ कर सकते हैं या पर दोस्तो आपने कई बार नोटिस क्या होगा आपके डिवाइस में कभी कबार इस तरह के का इशू आ जाते हैं ठीक है तो इस्क्र स्कृ光 स्कृण स्कृण फ्लिक करते हैं अगर हार्डवर में इस्व है तब यदि स्क्रीन फ्लिक्र करते हैं ठाए तो यहो अगर आपको स्क्रिन फ्लिकर करते हुए तो आप इस वीडियो को अन तक जरूर देखें मैं आपको कुछ solutions बताऊंगा जो कि आपको follow करना है उसके बाद दोस्तो देखेगा आपका जो problem में किस तरीके से fix हो जाते है ठीक है अगर software के related कोई भी issue है तो definitely दोस्तो यहाँ पर problem solve हो जाएगा लेकिन दोस्तो हरूर के वज subscribe नहीं किया है तो subscribe करते हुए बेल आइकोन को क्लिक करें और अगर आप online पेसा कामा ना चाते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर link मिल जाएगा किसी भी problem के regarding पर आप हमें Twitter पर follow करके message कर सकते हैं चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहले चीज़ दो आप से पहले चेक करकी देखे कि उसमें कितना storage बचा हुआ है ठीक है तो उसके दोस्तों आप सेटिंग पर जा सकते हैं फाइल मेनेजर पर जा सकते हैं चेक कर सकते हैं आपका storage full है या फिर खाली है तो कई बार दोस्तों storage fully रहते हैं हमारी device में तो आपको क्या करना है junk files व अपने install किया हुआ application तो उन चीजों को delete कर दें ठीक है तो इस तरीके से आपको सबसे पहला solution follow करना है at least 40% to 30% आपका storage space खाली होना चाहिए ठीक है उसके बाद दोस्तों आपके जो mobile है उसमें जो भी application से उसको update करकी यूज़ करें कम application होगा अच्छा रहेगा उसको update करके आप यूज़ कर सकते ठीक है तो updated version का application वगरा यूज़ कीजिए सारी साथ दोस्तों आपके जो mobile software है वह भी update होना चाहिए ठीक है mobile software में जाए और mobile software को भी update कर दीजिए तो यह सारे चीज़े अगर आप एक ही साथ में करते तो आपका screen flickering problem solve हो जाएगा ठीक है तो screen flicker का problem द solve कर सकते अगर software के related कुछ भी issue है अगर software update करने के बाद fix हो जाता है ठीक है अगर नहीं हो रहा है तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है setting पर जाना है scroll down करना है general management पर जाके reset option select करने और उसके बाद factory data reset कर देना है ठीक है factory data reset करने के बाद दोस्तों चेक करके देखे hardware का issue हो सकते है ठीक है screen crack है या फिर कोई भी hardware के related में अगर problem आ जाते है कोई भी श्रोट सर्कीट मरण बोट में या फिर किसी भी तरह का issue हो सकते hardware के related तो उसके वज़द से issue होते है ठीक है कई बार दोस्तों screen flicker उसी वज़द से भी करते हैं तो आपको क्या करना है कोई भी service center पर जाना है अगर phone अभी warranty तो free में भी आपका problem fix हो जाएगा अगर warranty खटा मोच चुका है तो आपको यहाँ पर जाके किसी भी technician के पास या फिर service center पर जाकी वे आप problem को solve कर सकते हैं ठीक है क्योंकि दोस्तों यहाँ पर software से अगर काम नहीं बना तो आपको hardware ली fix करना पड अगर कुछ भी problem software के वाज़े से हो रहा है तो आपको क्या करना है अगर hardware के वज़े से हो रहा है तो आपको क्या करना है ठीक है उमीद करते हैं आपको यह वीडियो बसने होगा thanks for watching